Hello everyone, my name is Amar Sharma and welcome you all in Chem Coach. So इस video में हम डिस्कस करेंगे chemistry के इम्पोर्टेंट 50 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम में प्रीवियस ईयर पूछे गए हैं।
तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। व्यापारिक रूप से सोडियम बाइकार्बोनेट को कहा जाता है washing soda, baking soda, bleaching powder या सोडा ऐश। तो इसका सही आंसर है बेकिंग सोडा, जिसे हम खाने का सोडा भी कहते हैं। इसका फॉर्मूला होता है N A H C O three और I U P A C name होता है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। इनका यूज एंटीसेप्टिक के रूप में करते हैं, पेट की एसिडिटी को दूर करने के लिए और ब्रेड को स्पंज बनाने में यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बायोगैस का मुख्य घटक है ऑक्सीजन, मीथेन, एसिटिक एसिड या मेथिल एल्कोहल। तो बायोगैस को हम गोबर गैस भी कहते हैं, जिसके अंदर मेनली चार घटक होते हैं। मीथेन, इसका फॉर्मूला होता है C H four, carbon dioxide, इसका फॉर्मूला होता है सी ओ टू, मॉइस्चर, इसका फॉर्मूला होता है एच टू एस और वाटर एच टू ओ। तो इसका राइट आंसर होगा option B methane. Next question है, भोपाल इंसिडेंट में शामिल गैस थी hydrogen sulphide, nitrogen dioxide, methyl chloride या मिथाइल आइसोसाइनाइड। तो इसका राइट आंसर है मिथाइल आइसोसाइनाइड। इसका फॉर्मूला होता है सी एच थ्री एन सी। अब इससे एक और क्वेश्चन बन सकता है कि भोपाल इंसिडेंट कब हुआ था। वो तारीख है तीन दिसंबर सन उन्नीस सौ चौरासी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाफिंग गैस है nitric oxide, nitrous oxide, nitrogen trioxide या नाइट्रोजन पेंटोऑक्साइड। तो इसका राइट आंसर है option number B nitrous oxide. इसका फॉर्मूला होता है एन टू ओ या एनेस्थीसिया के काम में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिलोसोफर वूल है। ऑप्शन है zinc carbonate, zinc sulphate, zinc oxide या जिंक ब्लेंड। तो इसका राइट आंसर है जिंक ऑक्साइड। इसका फॉर्मूला होता है जेड एन ओ। जिंक ऑक्साइड को दार्शनिक ऊन के रूप में भी जाना जाता है, जो कि वाइट कलर की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत फ्यूज किसका मिश्र धातु है? ऑप्शन है टिन और लेड, जिंक और लेड, कॉपर और आयरन या कार्बन और टिन। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए टिन और लेड। इसमें टिन, इसमें टिन का सिंबल होता है एस एन और लेड का सिंबल होता है पी बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बन मोनोऑक्साइड का मुख्य स्रोत है। ऑप्शन है industrial process, fuel combustion, transportation या सॉलिड वेस्ट डिस्पोजल में। तो इसका राइट आंसर है ट्रांसपोर्टेशन में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह तत्व जो प्रकृति में नहीं पाया जाता है किंतु जिसका निर्माण कृत्रिम तरीके से किया जाता है। ऑप्शन है थोरियम, रेडियम, प्लूटोनियम या यूरेनियम। तो इसका राइट आंसर है प्लूटोनियम, जिसका सिंबल होता है पी यू और एटॉमिक नंबर होता है 94। यह यूरेनियम और न्यूट्रॉन से मिलकर बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस रंगीन है? ऑप्शन है ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, क्लोरीन या हाइड्रोजन। तो इसका राइट आंसर है क्लोरीन, जिसका कलर होता है ग्रीनिश येलो। और ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन ये कलरलेस गैस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एयरोसॉल है। ऑप्शन है वायु में निलंबित ठोस कण, वायु में मौजूद प्रदूषित गैस, वायु में मौजूद सूक्ष्मजीव या वायु में मौजूद हरितगृह गैस। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, वायु में निलंबित ठोस कण। इनके एग्जाम्पल देखें तो हैं स्मोक, डस्ट या हैज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शौचघर तथा पेशाबघर से निकलने वाले मल जल को कहा जाता है। ऑप्शन हैं sanitary waste, option B industrial waste औद्योगिक अपशिष्ट, ऑप्शन सी गार्बेज या कचरा, ऑप्शन डी स्लैग मैला पानी। तो इसका राइट आंसर है option A sanitary waste. Question है, किसकी क्षय की वजह से पराबैंगनी विकिरण पृथ्वी तक पहुंच रही हैं? ऑप्शन है carbon monoxide, carbon dioxide, ozone या ऑक्सीजन। तो इसका राइट आंसर है ओजोन, क्योंकि हमारी पृथ्वी पर सूर्य से आने वाली अल्ट्रावायलेट रेज को ओजोन आने नहीं देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिल्वरी रंगों में उपस्थित मुख्य घटक होता है। ऑप्शन है aluminium powder, silver powder, white lead या लेड पाउडर। तो इसका राइट आंसर है option number A aluminium powder. Next question है, निम्न में से कौन जैव निम्नीय है, बायोडिग्रेडेबल? ऑप्शन है पेपर, ऑप्शन बी है डीडीटी, ऑप्शन सी एल्यूमिनियम या ऑप्शन डी प्लास्टिक। इसका राइट आंसर है पेपर, क्योंकि बायोडिग्रेडेबल छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट जाते हैं, जबकि नॉन बायोडिग्रेडेबल उसका एग्जाम्पल है प्लास्टिक, ऑप्शन डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पदार्थ बेहद लचकदार होता है? Highly elastic. ऑप्शन है क्वार्ट्ज, माइका, ग्रेनाइट या क्ले। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, क्ले, चिकनी मिट्टी। इसका कारण है कि जो वस्तुएं विरूपक बल के हटा लिए जाने पर अपनी पूर्व अवस्था में आ जाए वही पूर्ण प्रत्यास्थ होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसकी अत्यधिक मात्रा में उपस्थिति से हरित गृह प्रभाव का निर्माण होता है? ग्रीन हाउस इफेक्ट का निर्माण होता है। ऑप्शन है sulphur dioxide, nitrogen dioxide, carbon monoxide या मीथेन। तो इसका राइट आंसर है मीथेन, जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है सी एच फोर। हरित गृह प्रभाव यानी कि ग्रीन हाउस इफेक्ट में कौन सी गैसें हैं? ग्रीन हाउस इफेक्ट में carbon dioxide, methane, nitrous oxide और सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये सभी गैसें होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक परमाणु घड़ी किसके संक्रमण पर आधारित होती है? ऑप्शन है सोडियम, सीजियम, मैग्नीशियम या एल्यूमिनियम। तो इसका आंसर आपको याद रखना है, ऑप्शन है बी सीजियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गारा, पानी, बालू और इनमें से किसका मिश्रण होता है? ऑप्शन है कास्टिक चूना, कली चूना, चूना पत्थर या जिप्सम। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी कली चूना, जिसका फॉर्मूला होता है C A O, calcium oxide. Next question है, राष्ट्रीय रसायन प्रयोगशाला नेशनल केमिकल लेबोरेटरी इंडिया में कहाँ पर स्थित है? ऑप्शंस हैं मुंबई, बेंगलुरु, हैदराबाद या पुणे। तो इसका राइट आंसर आपको याद रखना है option number D Pune. Next question, which of the following is a natural dye? Option है क्रिस्टल वॉयलेट, एनिलिन ब्लू, एलिजरिन या फिनोप्थलीन। तो इसका राइट आंसर है एलिजरिन, जिसका फॉर्मूला होता है C fourteen H eight O four. इसका उपयोग कपड़ों को रंगने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कांच को गहरा नीला रंग प्रदान करता है? ऑप्शन है cobalt oxide, cupric oxide, ferrous oxide या निकिल ऑक्साइड। तो इसका राइट आंसर आपको ध्यान रखना है ऑप्शन डी निकिल ऑक्साइड, जिसका फॉर्मूला होता है एन आई ओ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन एक न्यूक्लियॉन नहीं है? ऑप्शन है प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन या पोजिट्रॉन। तो इसका राइट आंसर है पोजिट्रॉन, क्योंकि न्यूक्लियॉन्स न्यूट्रॉन और प्रोटॉन से मिलकर बना होता है। तो इसका राइट आंसर है पोजिट्रॉन। क्वेश्चन है, माचिस की तीली की नोक पर रहता है। ऑप्शन है potassium chlorate, white phosphorus, red phosphorus या फास्फोरस ट्राइक्लोराइड। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए पोटेशियम क्लोरेट, जिसका फॉर्मूला होता है के सी एल ओ थ्री। ये तो माचिस की तीली पर लगा होता है पोटेशियम क्लोरेट, लेकिन माचिस की डिब्बी मैच बॉक्स पर रेड फॉस्फेट लगा होता है, जिसका फॉर्मूला होता है पी फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह पदार्थ जो तरल अवस्था से ठोस अवस्था में जाने पर नहीं फैलता, मतलब लिक्विड से सॉलिड में जाने पर नहीं फैलता है। तो ऑप्शन है वाटर, कॉस्ट आयरन, एल्यूमिनियम या टाइप मेटल। तो इसका राइट आंसर आपको याद रखना है ऑप्शन डी टाइप मेटल। इसमें लेड, एंटीमनी और टिन होते हैं, जिसमें लेड 50 टू 86 परसेंट, एंटीमनी 11 टू 30 परसेंट और टिन 3 टू 20 परसेंट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किन क्षार धातुओं यानी कि एल्कली मेटल्स में सर्वाधिक विशिष्ट ऊष्मा होती है? ऑप्शन है सीजियम, रुबिडियम, पोटेशियम और लिथियम। तो ये चारों एल्कली मेटल्स हैं, लेकिन हाईएस्ट स्पेसिफिक हीट होती है वो है लिथियम, क्योंकि ये सभी ग्रुप फर्स्ट में हैं और ग्रुप फर्स्ट में ऊपर से नीचे जाने पर एनर्जी है वो डिक्रीज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कठोर जल से कैल्शियम तथा मैग्नीशियम निकालने की प्रक्रिया कहलाती है। ऑप्शन है सेडिमेंटेशन, फिल्ट्रेशन, फ्लोकुलेशन और वाटर सॉफ्टनिंग। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी वाटर सॉफ्टनिंग, जल मृदुलीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव रक्त का पीएच मान किसके बीच होता है? ऑप्शन है सिक्स, सिक्स पॉइंट फाइव से सेवन, सेवन पॉइंट फाइव से एट या एट से नाइन या फोर पॉइंट फाइव से फाइव। तो इसका राइट आंसर आपको याद रखना है ऑप्शन बी सेवन पॉइंट फाइव से एट। बेसिकली इसका पीएच होता है सेवन पॉइंट फोर जीरो। अब आपको ये भी ध्यान रखना है कि पीएच स्केल में सेवन से नीचे एसिडिक नेचर होता है और सेवन से ऊपर बेसिक नेचर होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक परमाणु के दो इलेक्ट्रॉन की सभी चार क्वांटम संख्याएँ समान नहीं होती हैं, यह नियम है। ऑप्शन है Hund's rule, exclusion principle of Pauli, uncertainty principle of Heisenberg और एवोगैड्रोज लॉ। तो इसका राइट आंसर है exclusion principle of Pauli, Pauli का अपवर्जन नियम। क्योंकि पाउली ने बताया था कि किसी भी एक परमाणु के दोनों, किसी भी एक परमाणु के दो इलेक्ट्रॉन की चारों क्वांटम संख्याएँ समान नहीं होती हैं, उनमें से कोई ना कोई एक अवश्य भिन्न होगी। ये चारों क्वांटम संख्या कौन-कौन है? तो पहली है मुख्य क्वांटम संख्या, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, दूसरी है चुंबकीय क्वांटम संख्या, दूसरी है दिगंशी क्वांटम संख्या, एजीमुथल क्वांटम नंबर, तीसरी है चुंबकीय क्वांटम संख्या, मैग्नेटिक क्वांटम नंबर, और चौथी है चक्कर क्वांटम संख्या यानी कि spin quantum number. Next question है, निम्न में से कौन एक कार्बोहाइड्रेट है? ऑप्शन है नाइलॉन, कैन शुगर, टारपीन या हाइड्रोजन परऑक्साइड। तो इसका राइट आंसर है कैन शुगर, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट का अगर हाइड्रोलाइसिस कराएँ तो वह चीनी में चेंज हो जाता है। इनका मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है C N H two N O N, जैसे सुक्रोज जिसका molecular formula C twelve H twenty two O eleven, glucose C six H twelve O six या ग्लाइकोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में किस गैस का इस्तेमाल किया जाता है? तो ऑप्शन है एथाइलिन, एसिटिलीन, इथेन या मीथेन। तो इसका राइट आंसर है एथिलीन। इसे एथीन भी कहते हैं, जिसका फॉर्मूला होता है C two H four. Ethylene कुछ एंजाइम जैसे एमाइलेज का अंतःकोशीय स्तर बढ़ा देती है, जो कि स्टार्च को शर्करा में चेंज कर देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी गैस शीतल पेय पदार्थों के दाब में मौजूद होती है? ऑप्शन है nitrogen, carbon dioxide, nitrogen oxide, nitrous oxide या ऑक्सीजन। तो इसका राइट आंसर है carbon dioxide C O two. Next question है, सीमेंट किसकी सहायता से कठोर बनाया जाता है? ऑप्शन है dehydration, hydration and dissociation of water, dissociation of water या पॉलीमराइजेशन। तो इसका राइट आंसर है option B, hydration and dissociation of water. क्योंकि सीमेंट मुख्यतः कैल्शियम के सिलिकेट और एल्यूमिनेट यौगिक का मिश्रण होता है, जो कि कैल्शियम ऑक्साइड, सिलिका, एल्यूमिनियम एल्यूमिनियम ऑक्साइड और आयरन ऑक्साइड से निर्मित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी धातुएँ अन्य धातुओं के साथ मिश्र धातु का निर्माण करती हैं? ऑप्शन है टिन, लेड, जिंक या मर्क्यूरी। तो इसका राइट आंसर आपको ध्यान रखना है ऑप्शन डी मर्क्यूरी। इसे पारा भी कहते हैं, जिसका सिंबल होता है एच जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंसू गैस का एक घटक है। ऑप्शन है ईथेन, इथेनॉल, ईथर या क्लोरोपिक्रिन। इसका आंसर है ऑप्शन डी क्लोरोपिक्रिन, जिसका फॉर्मूला होता है C C L three N O two. Next question है, निम्न में से कौन सा रेशा सबसे कम आग पकड़ता है? ऑप्शन है नायलॉन, कॉटन, रेयॉन या टेरिकोट। तो इसका राइट आंसर है option B cotton. Saccharin is made up of, option है टोलुइन, फिनॉल, प्रोपेन या ब्यूटेन। तो इसका राइट आंसर है टोलुइन, जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है C six H five C S three. इसे आर्टिफिशियल स्वीटनर या लो कैलोरी स्वीटनर या इंटेंस स्वीटनर जैसे कई नामों से जाना जाता है सैकरीन को। यह चीनी या सुक्रोज के मुकाबले लगभग 300 से 13,000 गुना ज़्यादा मीठे होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 18 कैरेट सोने में शुद्ध सोने की मात्रा होती है। ऑप्शन हैं 60 परसेंट, सेवेंटी फाइव परसेंट, eighty percent या 90 परसेंट। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी 75 परसेंट, क्योंकि जो प्योर गोल्ड होता है वह 24 कैरेट का होता है, मतलब 100 परसेंट प्योर, तो 18 कैरेट 75 परसेंट का होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलपीजी HYDROCARBON एक मिश्रण से मिलकर बनता है। ऑप्शन है मीथेन और ब्यूटेन, प्रोपेन और ब्यूटेन, ईथेन और प्रोपेन या ईथेन और ब्यूटेन। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी प्रोपेन और ब्यूटेन, जिसमें प्रोपेन का formula C three H eight और ब्यूटेन का formula C four H ten होता है। अब मीथेन, एथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन इन सभी का फॉर्मूला कैसे याद रखें, तो इसके लिए आपको HYDROCARBON की वीडियो देखनी होगी। लगभग 10 मिनट की वीडियो है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन कंसिस्ट ऑफ, ऑप्शन है ozone only, ozone and nitrogen, hydrogen and carbon या ऑक्सीजन एंड कार्बन। तो ओजोन का फॉर्मूला होता है ओ थ्री, क्योंकि ओजोन ऑक्सीजन के तीन एटम से मिलकर बना है, तो इसका राइट आंसर है option A oxygen only.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु ऊर्जा के निर्माण के लिए प्रयुक्त समस्थानिक है। ऑप्शन है यू दो सौ पैंतीस, यू दो सौ अड़तीस, यू दो सौ चौंतीस या यू दो सौ छत्तीस। तो इसका राइट आंसर है यू. तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए यू दो सौ पैंतीस। इसमें यू का मतलब है यूरेनियम, जिसका एटॉमिक नंबर है 92। अब समस्थानिक यानी कि आइसोटोप क्या होते हैं? तो जिनका एटॉमिक नंबर सेम हो और एटॉमिक मास डिफरेंट हो, आइसोटोप्स कहलाते हैं, जैसे ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तापीय ऊर्जा संयंत्र का प्रमुख गैसीय प्रदूषक है। ऑप्शन है H two S hydrogen sulphide, N H three ammonia, N O two nitrogen dioxide या S O two sulphur dioxide. तो इसका आंसर आपको याद रखना है option D S O two sulphur dioxide.